एक बिशेश बर्ग के लोग और मुसलिम समधाय के लोग जब एक नहीं तीन तीन चार चार बीविया रखेंगे नौनो दददस बच्चे पैदा कर देंगे चार शे बच्चे पैदा करके छोड़ देंगे ना उनको रोजी रोटी मिलेगी ना सिक्षा मिलेगी ना और कुछ मिलेगा तो आराजक्ता का माहौल पैदा ही होगा जो जनसंख्या इसकदर बढ़ रही है आजादी से लेकर और आज तक के इतिहास को अगर पलट के देख लिया जाए तो जनसंख्या एक गंभीर समस्या के रूप में आ रही है जिसके कारण से की पूरे देश में तमाम प्रकार की अब्योस्ताएं आराजक्ताएं फैल रही है इसके नियंतर को लेकर कि इस पर नियंतर किस प्रकार से किया जाए और इस पर एक कानून बनाया जाए इसके लिए मैंने चर्चा किया था और चाहता भी हूँ कि हमारे संभिदान में और संसद में इसको कानून के रूप में पारित कराया जाए तो इस क्योंकि यह एक भीर समस्या के रूप में हमारे देश में उत्पण हो रही है तमाम देशों के लोग पलायन करके हमारे देश में आ जाते हैं जिसके कारण भी अर्चार बलातकार और इस तरीके से तमाम चीजों का आविश्कार हो रहा है उसको बढ़ावा मिल रहा है जिसके पीछे अगर देखा जाए तो जनसंख्या ही एक बहुत बड़ा कारण है